गार्डेन टिप्स और मैं आप सब को आज कि कलम के बारे में बताऊंगा अरहूल फूल का कलम कैसे लगाया जाता है अब एक अरहूल फूल का डंटी ले उसे 45 टीगरी के कौन पर लगवा आठ शेदा सिंथी काट ले इसे काट ले उसके बाद एक कफले जिसमें मट्टी डाल एक यह मजार में दावी मिलता है इस अब इसका जड़ निकलने में काफी मदद करता है तो इसे अब चाहे तु ले सकते हैं नहीं तो फिर कोई बाद नहीं इसे एक बार इसमें डिप करके इसे निकाल ले और और इसे एक कफ में कोई अलग सा डंट लेके एक छेट कर दें छेट करने के बाद इसे इस डंटल को इसमें डाल दें इसके बाद मिट्टी को चारो तरब से दबाकर इसे अच्छे से दबा दे इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी दे दे इसे पानी देने के बाद इसे एक अलग गलास से उपर से इस तरह से ठख दे अगर आपके पास सेलो टेफ है आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं तो एक शेलो टेफ ले उसे इस तरह से बंद करते हैं इस तरह से बंद करने के बाद बंद करने के बाद इसे अपने गार्डेन में नहीं दिन तक दहा सुबह का एक घंटा धूप और साम का एक घंटा धूप आता हो ऐसी जग अपिसे रग दे इस रग दे उसके बाद यह दस दिन के बाद यह दस दिन के बाद कुछ कुछ ऐसा हो जाएगा मैंने इससे दस दिन पहले लगाया था इसे प्लीज एक बाद घर पे प्लीज ट्राइ करें और आपके पास पुदा है तो उसका एक डंठल कार्ट के दने बाद प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल झाल